charchit nidhan जून तक अपडेटेड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो। फ्रेंड्स, वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो सभी मैं इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ और मैंने सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। हमारा पहला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध उर्दू विद्वान और साहित्य अकादमी के पूर्व अध्यक्ष प्रोफेसर गोपीचंद नारंग का इक्यानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। इन्हें किस वर्ष पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? सही आंसर है ऑप्शन सी 2004 में। तो 2004 में प्रोफेसर गोपीचंद नारंग को पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। दो बार के ओलंपियन और दो बार एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक विजेता हरिचंद का 69 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। इनका संबंध किस खेल से था? सही आंसर है ऑप्शन बी दौड़ खेल से, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, क्रिकेट जगत के महान स्पिनर शेन वॉर्न का 52 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। इनका संबंध किस देश से था? सही आंसर है ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया देश से। तो ऑस्ट्रेलिया देश के महान स्पिनर शेन वॉर्न का 52 वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझ लेते हैं। शेन वॉर्न ने अपने करियर में टेस्ट मैचों और ओडीआई मैचों में मिलाकर हजार से ज़्यादा विकेट लिए थे और वह ऐसा करने वाले विश्व के दूसरे खिलाड़ी थे, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, 6 फरवरी 2022 को प्रसिद्ध गायिका लता मंगेशकर जी का बानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। इनको किस वर्ष भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर है ऑप्शन बी 2001 में। तो 2001 में लता मंगेशकर जी को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, ये आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से जान लेते हैं। सन 1974 में दुनिया में सबसे अधिक गीत गाने का गिनीज बुक रिकॉर्ड भी लता दीदी के नाम है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्र यूक्रेन के पहले राष्ट्रपति का 88 वर्ष की आयु में निधन हो गया है, इनका क्या नाम था? सही आंसर है ऑप्शन ए लियोनिद क्रावचुक। तो लियोनिद क्रावचुक स्वतंत्र यूक्रेन के पहले राष्ट्रपति थे जिनका 88 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। Next question, electronic company Sony के पूर्व सीईओ का चौरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है, इनका क्या नाम था? सही आंसर है ऑप्शन सी नोबुयुकी इदई। ये सोनी के पूर्व सीईओ थे जिनका चौरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता सेनानी अंजलाई पोनुसामी का 102 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। वह 1943 में आज़ाद हिंद फौज की किस महिला रेजिमेंट में शामिल हुई थी? सही आंसर है ऑप्शन ए झांसी की रानी रेजिमेंट। तो ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, भजन सोपोरी का तिहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन बी संतूर वादक।
तो भजन सोपोरी का तिहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है। ये एक संतूर वादक थे, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। जम्मू और कश्मीर नेशनल पैंथर्स पार्टी के संस्थापक और मुख्य संरक्षण का 80 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। इनका क्या नाम था? सही आंसर है option B, professor Bhim Singh. ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। कृष्ण कुमार कुनाथ, जिन्हें हम प्रसिद्ध केके के नाम से जानते हैं, का तिरपन वर्ष की आयु में निधन हो गया है। ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन ए, प्रसिद्ध बॉलीवुड गायक। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति बुजर निशानी का 55 वर्ष की आयु में निधन हो गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए, अल्बानिया। तो अल्बानिया देश के पूर्व राष्ट्रपति बुजर निशानी का 55 वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अज्ञात हमलावरों ने 29 वर्षीय प्रसिद्ध पंजाबी गायक शुभदीप सिंह सिद्धू उर्फ सिद्धू मूसेवाले का गोली मारकर हत्या कर दी है। इनका संबंध पंजाब के किस जिले से था? सही आंसर है ऑप्शन सी, मानसा जिले से। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिवाजी पटनायक का तिरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन डी, वयोवृद्ध कम्युनिस्ट नेता। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के राष्ट्रपति शेख खलीफा बिन जायद अल नहायन का तिहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए, संयुक्त अरब अमीरात। तो संयुक्त अरब अमीरात देश के राष्ट्रपति शेख खलीफा बिन जायद अल नहायन का तिहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से जान लेते हैं। शेख खलीफा बिन जायद अल नहायन यूएई के दूसरे राष्ट्रपति और अबू धाबी के सोलहवें शासक थे, ये भी आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, अगर आप करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं तो हमारे करंट अफेयर्स के channel current affairs by Ravi पर विजिट कर सकते हैं। इस चैनल का ग्रीन कलर का लोगो होगा फ्रेंड्स। यहाँ पर हम आपको डेली करंट अफेयर्स काफ़ी डिटेल में पढ़ाते हैं और इसका पीडीएफ भी प्रोवाइड करवाते हैं। तो जो भी करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर दें ताकि आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पूर्व दिग्गज क्रिकेटर एंड्रू साइमंड्स का कार एक्सीडेंट में निधन हो गया है, इनका संबंध किस देश से था? सही आंसर है ऑप्शन डी, ऑस्ट्रेलिया देश से। इंपॉर्टेंट पॉइंट से जान लेते हैं। एंड्रू साइमंड्स ने उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2009 तक ऑस्ट्रेलिया के लिए 26 टेस्ट और एक सौ अट्ठानवे एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले हैं, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, दुनिया के सबसे उम्रदराज शतरंज ग्रैंडमास्टर यूरी एवरबक का निधन हो गया है, इनका संबंध किस देश से था? सही आंसर है ऑप्शन सी, रूस देश से।
इंपॉर्टेंट पॉइंट से जान लेते हैं। यूरी एवरबक ने सन उन्नीस सौ बावन में शतरंज ग्रैंड मास्टर का खिताब जीता था। ये इन्फॉर्मेशन आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। प्रतिष्ठित संस्कृत और हिंदी विद्वान डॉक्टर रमाकांत शुक्ला का निधन हो गया है। भारत सरकार ने इन्हें किस वर्ष साहित्य और शिक्षा के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया था? सही आंसर है ऑप्शन बी 2013 में। तो डॉक्टर राम रमाकांत शुक्ला का निधन हो गया है, बट इन्हें भारत सरकार ने साहित्य और शिक्षा के लिए पद्मश्री 2013 में दिया था, ये भी आपको याद रखना है। डॉक्टर रमाकांत शुक्ला को कविता ममा जननी के लिए संस्कृत श्रेणी के तहत 2018 में साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला हुआ है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जेम्स ड्रिगवेल रिम्बाई का 88 वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? सही आंसर है ऑप्शन बी मेघालय राज्य के ये पूर्व मुख्यमंत्री थे। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। भारतीय महिला हॉकी टीम की पूर्व कप्तान एल्वेरा ब्रिटो का इक्यासी साल की उम्र में निधन हो गया है, इन्हें किस वर्ष अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? सही आंसर है ऑप्शन डी 1965 में। अगला क्वेश्चन हमारा, भारत में प्रोटीन क्रिस्टलोग्राफी की नींव रखने वाले प्रमुख संरचनात्मक जीव विज्ञानी एम विजयन का निधन हो गया है, इन्हें किस वर्ष शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? सही आंसर है ऑप्शन बी 1985 में। अगला क्वेश्चन हमारा, मोबाई किबाकी का 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? सही आंसर है ऑप्शन सी केन्या देश के। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ओडिशा के प्रख्यात लेखिका वीणा पानी मोहंती का 85 वर्ष की आयु में निधन हो गया है, इन्हें किस वर्ष पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? सही आंसर है ऑप्शन ए 2020 में, यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वयोवृद्ध नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री पंडित सुखराम का चौरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है, इनका संबंध किस राज्य से था? सही आंसर है ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश से। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंडित शिव कुमार शर्मा का चौरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन ए प्रसिद्ध संगीतकार और संतूर वादक। तो पंडित शिव कुमार शर्मा एक प्रसिद्ध संगीतकार और संतूर वादक थे, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रख्यात उड़िया साहित्यकार रजत कुमार का निधन हो गया है, इन्हें किस वर्ष साहित्य और शिक्षा के लिए पद्मश्री मिला था? सही आंसर है ऑप्शन ए 2021 में, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रसिद्ध formula one car racing driver Tony Brooks का निधन हो गया है, इनका संबंध किस देश से था? सही आंसर है ऑप्शन सी ब्रिटेन देश से।
अगला क्वेश्चन हमारा, सलीम घोष का 70 वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन ए, फिल्म और टीवी अभिनेता। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रफुल्ल कर का तिरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन डी, लोकप्रिय उड़िया गायक और संगीत निर्देशक। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंजू सिंह का तिहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये कौन थी? सही आंसर है ऑप्शन सी, हिंदी टेलीविजन अभिनेत्री। तो हिंदी टेलीविजन अभिनेत्री मंजू सिंह का तिहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिव कुमार सुब्रमण्यम का निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन ए, अभिनेता और पटकथा लेखक। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अमेरिकी कवि रिचर्ड हावर्ड्स का बानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है, इन्होंने किस वर्ष पुलित्जर पुरस्कार जीता था? सही आंसर है ऑप्शन सी, 1970 में। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का ऑस्कर जीतने वाले पहले अश्वेत व्यक्ति का चौरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है, इनका क्या नाम है? सही आंसर है option A, Sidney Poitier. Next question, हाल ही में सामाजिक कार्यकर्ता सिंधुताई सपकाल का निधन हुआ है, इन्हें किस नाम से जाना जाता था? सही आंसर है ऑप्शन बी, अनाथों की माँ। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हैं ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं उस टॉपिक के ऊपर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री भीम बहादुर गुरुंग का निधन हो गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए, सिक्किम राज्य के। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति इब्राहिम बाइबकर कीता का निधन हो गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी, माली देश के। Next question, footballer Miguel van Damme का निधन हो गया है, इनका संबंध किस देश से है? सही आंसर है ऑप्शन ए, बेल्जियम देश से। Next question, graphics interchange format प्रारूप के निर्माता का निधन हो गया है, इनका क्या नाम है? सही आंसर है option A, Stephen Wilhite. Next question, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति शबाहुद्दीन अहमद का निधन हो गया है? सही आंसर है option B, Bangladesh.
अगला क्वेश्चन देखते हैं। दुनिया में पहला सुअर का दिल ट्रांसप्लांट करवाने वाले मरीज का सत्तावन वर्ष की आयु में निधन हो गया है, इनका क्या नाम था? सही आंसर है ऑप्शन ए डेविड बेनेट। और फ्रेंड्स, जब हम किसी जानवर से इंसान के अंदर कोई भी ऑर्गन ट्रांसप्लांट करते हैं या अंग को बदलते हैं तो उसे हम जीनो ट्रांसप्लांटेशन कहते हैं, ये भी आपको याद रखना है। ट्रांसप्लांटेशन ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मेडेलिन अल्ब्राइट का चौरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये किस देश की पहली महिला विदेश मंत्री थी? सही आंसर है ऑप्शन डी अमेरिका देश की। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री सोमेलो बोबे माइगा का निधन हो गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी माली देश के। नेक्स्ट क्वेश्चन, भौतिकी के क्षेत्र में योगदान देने वाले खगोल वैज्ञानिक यूजीन न्यूमैन पार्कर का निधन हो गया है, इनका संबंध किस देश से था? सही आंसर है ऑप्शन ए अमेरिका देश से, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की पूर्व राज्यपाल कुमुदबेन मणिशंकर जोशी का निधन हो गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश राज्य की पूर्व राज्यपाल कुमुदबेन मणिशंकर जोशी का निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिग्गज रेजर रेमन का निधन हो गया है, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? सही आंसर है option C wrestling W W E से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पैंतीसवें मुख्य न्यायाधीश का निधन हो गया है, इनका क्या नाम था? सही आंसर है ऑप्शन सी रमेश चंद्र लाहौटी। तो रमेश चंद्र लाहौटी भारत के पैंतीसवें मुख्य न्यायाधीश थे जिनका अभी अभी निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति रुपैया बांदा का निधन हो गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी जाम्बिया। तो जाम्बिया देश के पूर्व राष्ट्रपति रुपैया बांदा का निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के वयोवृद्ध राजनीतिज्ञ सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश और राष्ट्रपति रफीक तरार का निधन हो गया है? सही आंसर है option A Pakistan. Next question, पूर्व क्रिकेटर रॉडनी विलियम मार्श का निधन हो गया है, इनका संबंध किस देश से था? सही आंसर है ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया देश से, ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, अगर आप करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं तो हमारे करंट अफेयर्स के channel current affairs by Ravi पर विजिट कर सकते हैं। इस चैनल का ग्रीन कलर का लोगो होगा फ्रेंड्स, यहाँ पर हम आपको डेली करंट अफेयर्स काफ़ी डिटेल में पढ़ाते हैं और इसका पीडीएफ भी प्रोवाइड करवाते हैं। तो जो भी करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर दें ताकि आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्कर विजेता निर्माता एलन बारब्रिज लैड जूनियर का निधन हो गया है, इनका संबंध किस देश से था? सही आंसर है ऑप्शन ए, अमेरिका देश से। अगला question, general S F Rodrigues का निधन हो गया है, इन्होंने कब से कब तक भारतीय सेना के प्रमुख के रूप में कार्य किया था? सही आंसर है ऑप्शन ए, 1990 से उन्नीस सौ तिरानवे तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, जयप्रकाश चौकसे का निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन डी, फिल्म समीक्षक, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री तोशिकी कैफू का इक्यानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी, जापान देश के। अगला क्वेश्चन, किस देश के महान स्पिन गेंदबाज सनी रामादीन का बानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए, वेस्ट इंडीज। तो वेस्ट इंडीज के ये महान स्पिन गेंदबाज थे सनी रामादीन, जिनका बानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हेमानंद विस्वाल का निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन ए, ओडिशा के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री थे, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, के पी ए सी ललिता का चौहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये कौन थी? सही आंसर है ऑप्शन ए, मलयालम फिल्म अभिनेत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के उद्योग मंत्री मेकापति गौतम रेड्डी का निधन हो गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी, आंध्र प्रदेश के उद्योग मंत्री थे ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, शकुंतला चौधरी का निधन हो गया है, ये कौन थी? सही आंसर है ऑप्शन सी, प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी और सामाजिक कार्यकर्ता। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, रवीश तिवारी का निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन सी, वरिष्ठ पत्रकार, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुरजीत सेन गुप्ता का निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन बी, पूर्व फुटबॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन, चनवीरा कानवी का तिरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन ए, कन्नड़ भाषा के प्रतिष्ठित कवि, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गीता श्री संध्या मुखोपाध्याय का 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ये कौन थी? सही आंसर है ऑप्शन बी, महान बंगाली गायिका।
अगला क्वेश्चन, वयोवृद्ध गायक और संगीतकार बप्पी लहरी का 69 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। इनका असली नाम क्या था? सही आंसर है ऑप्शन ए अलोकेश लहरी, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उद्योगपति और बजाज ऑटो के पूर्व चेयरमैन राहुल बजाज का निधन हो गया है। इनको किस वर्ष भारत के तीसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था? सही आंसर है ऑप्शन ए 2001 में, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एचआईवी के सह खोजकर्ता और नोबेल पुरस्कार विजेता ल्यूक मॉन्टेग्नियर का निधन हो गया है। ये किस देश के वैज्ञानिक थे? सही आंसर है ऑप्शन बी फ्रांस देश के, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। महाभारत में भीम का रोल करने वाले अभिनेता प्रवीण कुमार सोबती का निधन हो गया है। इन्होंने एशिया खेलों में स्वर्ण पदक कब जीता था? सही आंसर है ऑप्शन सी 1966 और 1970 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, धार्मिक प्रवचनकर्ता इब्राहिम सुतार का निधन हो गया है। इनको किस वर्ष पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? सही आंसर है ऑप्शन सी 2018 में, यह आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। स्वतंत्र भारत में पहली क्षुद्र ग्रह खोजों का नेतृत्व करने वाले आर राजा मोहन का निधन हो गया है। ये किस संस्थान के पूर्व खगोल शास्त्री प्रोफेसर थे? सही आंसर है ऑप्शन ए भारतीय खगोल भौतिकी संस्थान बेंगलुरु के। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। क्रिस्टोस सार्जेताकिस का बानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन ए ग्रीस के पूर्व राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंदूपतला जंग रेड्डी का निधन हो गया है। ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन सी भारतीय जनता पार्टी के वयोवृद्ध नेता, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रमेश देव का निधन हो गया है। ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन ए वयोवृद्ध अभिनेता। तो वयोवृद्ध अभिनेता रमेश देव का निधन हो गया है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमिताभ दयाल का इक्यावन वर्ष की आयु में निधन हो गया है। ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन ए अभिनेता और फिल्म निर्माता। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। रुपिंदर सिंह सूरी का निधन हो गया है। ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन सी वरिष्ठ अधिवक्ता और अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल। अगला क्वेश्चन हमारा, सिख समुदाय के भारतीय सामाजिक आध्यात्मिक नेता इकबाल सिंह किंगरा का निधन हो गया है। इनको किस वर्ष पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? सही आंसर है ऑप्शन बी 2022 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनिल अवचट का निधन हो गया है। ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन ए प्रख्यात मराठी लेखक और सामाजिक कार्यकर्ता, ये आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन है, जनवरी 2022 में चरणजीत सिंह का निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन बी, भारतीय हॉकी टीम के पूर्व कप्तान थे ये, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्रांस की प्रसिद्ध कथकली नृत्यांगना मेलिना साल्विनी का निधन हो गया है। भारत में इनको किस वर्ष पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? सही आंसर है ऑप्शन सी 2019 में। फ्रेंड्स, अगर आप करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं तो हमारे करंट अफेयर्स के channel current affairs by Ravi पर विजिट कर सकते हैं। इस चैनल का ग्रीन कलर का लोगो होगा फ्रेंड्स, यहाँ पर हम आपको डेली करंट अफेयर्स काफ़ी डिटेल में पढ़ाते हैं और इसका पीडीएफ भी प्रोवाइड करवाते हैं। तो जो भी करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर दें ताकि आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। और फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए, तो मैं कोशिश करूंगा कि उस टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो जल्दी से जल्दी प्रोवाइड करवाऊं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध भारतीय इतिहासकार, पुरातत्वविद और तमिलनाडु के पुरालेखविद रामचंद्रन नागास्वामी का निधन हो गया है। इनको किस वर्ष भारत के तीसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था? सही आंसर है ऑप्शन बी 2018 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुभाष भौमिक का निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन बी भारत के पूर्व फुटबॉलर। तो भारत के पूर्व फुटबॉलर सुभाष भौमिक का निधन हो गया है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति सैटर्निनो डे ला फुएंते गार्सिया का 112 की उम्र में निधन हो गया है। इनका संबंध किस देश से था? सही आंसर है ऑप्शन डी स्पेन देश से। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरिपाल सिंह आहलूवालिया का निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन ए प्रसिद्ध पेशेवर पर्वता। नेक्स्ट क्वेश्चन, सायोली मित्रा का निधन हो गया है, ये कौन थी? सही आंसर है ऑप्शन ए प्रसिद्ध बंगाली रंगमंच हस्ती। अगला क्वेश्चन, ओलंपिक ट्रिपल जंप में तीन बार के स्वर्ण पदक विजेता और पूर्व विश्व रिकॉर्ड धारक विक्टर डैनिलोविच सानेव का निधन हो गया है, ये किस देश के थे? सही आंसर है ऑप्शन ए जॉर्जिया देश के। Next question, S H Sharma का 100 साल की उम्र में निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन सी भारतीय नौसेना के वाइस एडमिरल। अगला क्वेश्चन हमारा, रिचर्ड लीकी का निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन डी विश्व प्रसिद्ध केनियाई राजनेता, ये आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन है, विजय गलानी का निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन ए, बॉलीवुड फिल्म निर्माता। अगला क्वेश्चन, साइलेंट वैली बचाओ प्रचारक प्रोफेसर एम के प्रसाद का निधन हो गया है, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन बी, प्रसिद्ध पर्यावरणविद, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा, प्रसिद्ध बंगाली कॉमिक्स कलाकार, लेखक और चित्रकार नारायण देवनाथ का निधन हो गया है। इनको किस वर्ष भारत के चौथे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? सही आंसर है ऑप्शन बी 2021 में। अगला क्वेश्चन है, गरीबों की आवाज के रूप में याद की जाने वाली ओडिशा की सामाजिक कार्यकर्ता और पद्मश्री से सम्मानित शांति देवी का निधन हो गया है। इनको अन्य किस नाम से जाना जाता था? सही आंसर है ऑप्शन बी लुगड़ी देवी। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 16 जनवरी 2022 को पंडित बिरजू महाराज का तिरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है। इनका संबंध किस क्षेत्र से था? सही आंसर है ऑप्शन ए, ये एक महान कथक नृत्यक थे, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के ओलंपिक एथलीट डियोन लेंडोर का 29 वर्ष की आयु में निधन हो गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी, अमेरिका के एथलीट थे ये। अगला क्वेश्चन, प्रसिद्ध कन्नड़ लेखक चंद्रशेखर पाटिल का निधन हो गया है। इनको अन्य किस नाम से जाना जाता था? सही आंसर है ऑप्शन डी, चंपा के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरोपीय संसद के अध्यक्ष डेविड सासोली का निधन हो गया है, ये किस देश से थे? सही आंसर है ऑप्शन ए, इटली देश से। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश की ऑस्कर, एमी और ग्रैमी विजेता और गायिका मर्लिन बर्गमैन का निधन हो गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी, अमेरिका देश की। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, शिलोंग चैम्बर चॉयर के संस्थापक और प्रसिद्ध भारतीय संगीत कार्यक्रम पियानो वादक नील नोंगकिनरिह का निधन हो गया है। इन्हें किस वर्ष पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? सही आंसर है ऑप्शन सी 2015 में, ये आपको याद रखना है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको charchit nidhan काफ़ी डिटेल में पढ़ा दिए। आशा करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अपना फीडबैक हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो चलिए अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and wish you all the best.